Hello everyone, welcome back to DigitalTrading. आज हम देखने वाले हैं कि MidcapNifty में कैसे ट्रेडिंग करते हैं यूजिंग Shoonya ऐप। तो चलिए देखते हैं in details. If you like the video consider subscribing, hit the bell icon. तो यहाँ पे देखिए Shoonya में मैंने अकाउंट है मेरा और ये Shoonya का ऐप है नया। तो इसमें हम MidcapNifty में कैसे ऑप्शंस ट्रेड कर सकते हैं ये देखेंगे। सबसे पहले तो मिड कैप की जो एक्सपायरी होती है हर मंडे रहती है, ठीक है। तो बहुत लोगों को क्या दिक्कत आती है कि वो मिड कैप के ऑप्शंस वॉच लिस्ट में कैसे ऐड करते हैं वही पता नहीं रहता। तो ये देखेंगे कैसे होता है। सबसे पहले मैं दूसरे वॉच लिस्ट में जाता हूँ, सेकंड नंबर पे। यहाँ पे आपको क्या सर्च करना है, MIDCP, ठीक है, मिड कैप, ये मिड कैप के लिए होता है। एंड आगे लिखना है निफ्टी। तो MIDCP सिर्फ लिखा तो भी चलेगा, फिर ये पूरा लिखोगे तो भी चलेगा। तो जनरली मैं क्या करता हूँ, MIDCP लिखता हूँ और आगे मैं इसका जो भी स्ट्राइक प्राइस है वो एंटर कर देता हूँ, जैसे कि टेन थाउजेंड सी ई पी। तो यहाँ पे देखिए नीचे सारे ऑप्शंस आ गए। यहाँ पे वो दिखाता है कौन सा वीक का एक्सपायरी है, यहाँ पे डेट दिखाता है। तो जनरली मैं क्या करता हूँ, जो सबसे पहले आता है वो सिलेक्ट करता हूँ। मैं आगे बताता हूँ कैसे वो प्रॉपर सिलेक्ट करना है। ये मैंने सिलेक्ट किया, ऐड हो गया, ठीक है। मैं वापस आ गया वॉच लिस्ट में। यहाँ पे देखिए ये ऐड हो चुका है। तो सपोज़ आपको ये ऑप्शन ट्रेड नहीं करना है, दूसरा करना है, तो यहाँ पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे ऑप्शन चेन करके ऑप्शन आता है, यहाँ पे आपको क्लिक करके ऑप्शन चेन खोलनी है। तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें, सारे ऑप्शंस एक साथ दिखेंगे, आपको हर एक ऑप्शन सर्च करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए फाइव पे क्लिक किया तो मैं, मेरे को क्या दिखता है, फाइव फाइव का ग्रुप, ये five strike price at a time यहाँ पे विजिबल होते हैं। दस किए तो ऊपर के टेन, नीचे के टेन, ऐसे कॉल पुट दिखते हैं। तो जनरल मैं फाइव ही रखता हूँ, ज़्यादातर लोग यही पे करते हैं। तो यहाँ पे देखिए राइट साइड पे पुट दिख रहा है, लेफ्ट साइड पे कॉल दिख रहा है, नीचे जो स्पॉट है यहाँ पे बीच में दिख रहा है टेन थाउजेंड हमारा चल रहा है। तो सपोज आपको कॉल करना है, पुट करना है, जो चाहिए यहाँ पे आप सिलेक्ट कीजिए और ट्रेड कर सकते हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम क्या करेंगे, यहाँ पे पुट का ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं, कौन सा, टेन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव का। तो यहाँ पे देखिए ट्वेंटी टू रुपीज़ चल रहा है अराउंड। यहाँ पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे बाय सेल का ऑप्शन आता है। सपोज आपको दूसरा कुछ करना है, यहाँ पे क्लिक कीजिए, बाय सेल आता है। तो यहाँ पे हम ये वाला क्लिक करते हैं, यहाँ पे बाय करते हैं। यहाँ पे नॉर्मल रखिए, लिमिट रखिए, मैं तो यही रखता हूँ। एंड एम आई एस भी चलेगा। तो यहाँ पे क्वांटिटी एंटर कीजिए। यहाँ पे जो लॉट है सेवेंटी फाइव का रहता है, आप इन टर्म्स ऑफ सेवेंटी फाइव enter करना है। जैसे कि सेवेंटी फाइव है, मैं वन फिफ्टी करता हूँ, मतलब दो लॉट हो गए मेरे। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, ट्वेंटी वन पे मेरे को बाय होना चाहिए। मैं लिमिट ऑर्डर रख कर रहा हूँ।
यहाँ पे पेंडिंग में मेरी लिमिट ऑर्डर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे को 22.4 पे ये ऑप्शन मिला है 150 क्वांटिटीज़ नीचे का जो है वो मैंने ट्रेड किया है, वो मत देखिए। तो यहाँ पे ऐसे हम ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ पे मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट होके यहाँ पे ट्रेड सक्सेसफुल हुआ है। इसको एग्जिट करने के लिए यहाँ पे जाओ, क्लोज करके आपको जो चाहिए मार्केट लिमिट रखो। जनरली लिमिट रखता हूँ मैं, तो लिमिट रख के ऑर्डर प्लेस कीजिए तो ये एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो ऐसे आप मिड कैप निफ्टी में ट्रेड कर सकते हो यूजिंग Shoonya ऐप। तो यहाँ पे फिर से वॉच लिस्ट में आपको सपोज जाना है, दूसरा कुछ बाय करना है, यहाँ पे क्लिक कीजिए, ऑप्शन चेन में जाइए, इमीडिएटली ऑप्शन चेन ओपन हो जाएगी। थोड़ा सा मोबाइल नेटवर्क पे ये लैग करता है, बट दैट इज़ फाइन. पूरा हम हाई फ्रीक्वेंसी ट्रेड नहीं करते हैं। ये अभी के लिए तो एवरेज चल रहा है ऐप। तो ऐसे आप यहाँ से ओपन करके, और एक बात मैं भूल गया, यहाँ पे टॉप पे एक्सपायरी आपको सिलेक्ट करनी होती है। जैसे कि आज की एक्सपायरी 11 दिसंबर है तो यहाँ पे ये दिखा रहा है। सपोज नेक्स्ट नेक्स्ट एक्सपायरी का करना है तो ये सिलेक्ट कीजिए, उसके ऑप्शंस दिखाएंगे। तो ऐसे ऊपर ये डिफरेंट डिफरेंट एक्सपायरीज के ऑप्शंस है, ठीक है। तो ऐसे आप मिड कैप में ऑप्शन ट्रेडिंग कर सकते हो। थोड़ा सा वोलेटाइल रहता है ये, आ, तो केयरफुली ट्रेडिंग करो। का अकाउंट Shoonya में नहीं है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फ्री ऑफ कॉस्ट ब्रोकर है, अच्छा चल रहा है एंड ब्रोकरेज ज़ीरो है, अकाउंट ओपनिंग चार्जेस ज़ीरो है। तो बहुत सारे वीडियो हमारे चैनल पे है, आप जाके देख सकते हो। तो आपको कुछ डाउट्स रहेंगे तो कमेंट्स में पूछिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक बाय बाय, जय हिंद।